दोस्तों एक पर फ्रिसे सुवागत करता हूँ आप सभी का D.A.R.Education Case YouTube चैनल पर देखिए दोस्तों 8 ओक्टोबर 2021 को तीन ओफिसल नोटिस वेबसाइट पे जारी किये गए थे जो मैं आपके साथ शेयर नहीं कर पाया था क्योंकि एक दो दिन से बिजी स्केडूल था लेकिन मैंने आपके साथ टेलिग्राम चैनल पर शेयर कर दिये थे वो तिनो नोटिस लेकिन अब भी बता देता हूँ कौन-कौन से नोटिस जारी किये थे ओफिसल वेबसाइट पे क्या उन में दिया गया है कौन-कौन सी पोस्ट कोड है जिन से रिलेट करते हैं एक एक करके आपको तिनो नोटिस है जिनके बारे में बता देता हूँ सबसे पहला नोटिस यह है आप स्क्रीन पर देख सकते हैं मोस्ट अर्जेंट नोटिस है और यह जारी किया गया था 8 अक्टोबर 2021 को सब्जक्ट में लिखा गया है डिस्प्ले ओफ ड्राफ्ट अंसर कीज फोर ऑनलाइन केम्पूटर बेस्ट एक्जमिनेशन फोर एक्जमिनेशन एज्स पर डेटेल गिवन बिलोग यहाँ पे आप देख सकते हैं पोस्ट है टी मैथ फिमिल की पोस्ट कोड़े 37 बटा 21 और यह एक्जमिनेशन कंडेक्ट उराए गई थी अलग-लग 3 दिनों को 10 सेप्टमबर, 11 सेप्टमबर और 13 सेप्टमबर 2021 को इसके ड्राफ्ट आंसर की जारी कर दी है ऑफिसल वेबसाइट पे आप अपनी अपनी जो आंसर की होँ चेक कर सकते हैं आट तारिक से लेकर के 12 तारिक तक लिंक एक्टिवेट रहेगा ऑफिसल वेबसाइट पे लिंक आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा यहाँ पे आप देख सकते हैं Objection Management Link For the Post of TGT Maths Female यहाँ पे जैसे आप किलिक करेंगे उसके बाद एक नया पेज निकल करके आएगा जिसका लिंक मैं इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देदूँगा आप यहाँ पे Direct Space पे पहुँच जाओगे यहाँ पे आपना Application Number और Date of Birth फिल करके Login कर देना है और अपनी जो Answer की हो आप आराम से Check कर पाएंगे ठीक है इसके बाद Next Notice पे चलते हैं जो दूसरा Notice कौन सा जारी किया गया था आप यहाँ पे देख सकते हैं यह भी आठ तारीक को जारी किया गया है और Notice में लिखा गया है कि Candidates for the Post of PGT English Female Post Code 26 बटा 20 इसके E-Dozer से Regarding यह Official Notice जारी किया गया है देखिए इसके E-Dozer फिल किया गया थे लेकिन अभी कुछ documents की कमी रह गई इन candidates के जिनके roll number यहाँ पे mention किये गए है इनको first opportunity दी गई है कि वो अपने E-Dozer फिल कर दे 8 तारीक से लेकर के और 17 तारीक के बीच में यहाँ पे जिन candidates के roll number mention किये गए है उनको remarks यहाँ पे जो यह दिये गए है न यह remarks और regions और यहाँ पे बता भी दिया गए कौन-कौन से documents है जिनकी वज़े से आपको E-Dozer दुबारा से फिल करना है और कौन-कौन से document upload करने है तो total है 52 candidates जिनको E-Dozer फिल करना है first opportunity है आर तारीक से लेकर के और 17 तारीक तक link एक्टिविट रहेंगे official website पे और अपने जो document है वो upload कर देने है अपनी अपनी profile पे जा करके यह था दूसरे notice अब चलते हैं तीसरे notice पे यहाँ पे आप देख सकते हैं यह भी आठ तारीकों ही जारी किया गया notice है post है PGT commerce mail की post code है 23 बटा 20 और यह भी e-dozer से related ही official notice है जिन candidates के यहाँ पे role number mention किये गए हैं उनको भी दुबारा से यानि एक first opportunity दी गई है कि वो अपने document जिनकी कमी रहे गई upload करते समय तो वो अपना upload करते नहीं तो इनके candidates हैं वो reject कर दिये जाएंगे ठीक है यहाँ पे कितने candidates ने total तो यहाँ पे 61 ऐसे candidates ने जिनके role number mention किये गए हैं इनको 8 तरिक से लेकर के वही 17 तरिक तक अपने जो e-dozer है अपनी अपनी profile पे जा करके upload करने हैं ठीक है दोस्तों तो यह official notice थे तीन जो 8 तरिक को जारी के गए थे official website पे जो मैं आपके साथ share नहीं कर पाया थे लेकिन telegram channel पे share कर दी थे आप सभी के साथ तो अभी तक आपने telegram channel जोईन नहीं किया है तो description में उसका link मिल जाएगा आप आसनी से जा करके telegram channel को जोईन कर सकते हैं ठेके दोस्तों तो आगे मिलता हूँ किसी next video में नहीं अपडेशन नहीं information के साथ तब तक के लिए बने रहे हैं मिरे साथ thank you so much